हलो फ्रेंड्स वेलकम टू माई चैनल आज की वीडियो में हम देखेंगे कि ड्रग बुक कैसे बनाई जाती है तो अगर आप जी एनम फस्ट इयर या बीएसी फस्ट इयर में हो और एनम फस्ट इयर में हो तो यह वाली ड्रग बुक आपको समझ में आ जाएगा देखकर कि कै कैसे बनती है 9 और यह जो ड्रग Euch है वयसे यह उड्रेखर में की सबजेक्ट के लिए बिल्कुल सी टेबल है तो आब हम देख लेते हैं कि कैसे बनाई जाती है तो जब भी आप ड्रग बुक बनाऊगे चैनल दोस को इस तारह से कॉलम्स में आपको बनाना होता है और उसमे क्या कि आपको लिखना है तो drug का नाम लिखना है dose उसका root और frequency यानि कि दिन में वो कितनी बार दी जा सकती है drug फिर उसका action बताना है क्या है फिर side effect और nursing responsibility कई बार यहाँ पर एक जगा में indications भी लिखी जाती है लेकिन इस वाली drug book में तो नहीं है पर आप add कर सकते हो इस जगा पर indications भी तो यह columns इस तरह से बनाके ही drug book बनाई जाती है और drug book यानि कि drugs के उपर आपको assignment त्यार करनी होती है जब आपकी clinical posting लगती है तो वहाँ पे अपने जो जो drugs देखी वाइड में वो फिर आप note करते हो और फिर उनको पूरा explain करके अपना assignment त्यार करते हो वह यहाँ प time drugs आपको एक जैसी ही available मिलती है जैसे emergency में भी वही मिल जाएंगी फिर medical ward में भी surgical ward में भी कुछ एक ICU में कुछ extra drugs होती है तो अभी हम drugs देख लेते हैं कि कौन-कौन सी drugs है इसमें तो इसमें सबसे पहले है salbutamol यह एक bronchodilator drug है और इसकी यहाँ पर dose लिकी हुई है फिर इसक से इन रूट से इसको दिया जाता है salbutamol को और हाँ आप चाहिए तो इदर ना chemical name और trade name करके भी लिख सकते हो जैसे जो brand name होता है trade name वही होता है वह अलग से आप लिख लो यहाँ पे और फिर उसका chemical name भी बता दो drug का यह है frequency यानि कि TDSP इसको देते हैं और QDS दिन में तीन बार और चार बार फिर action लिखा गया है इसका कि यह क्या करता है salbutamol relax the smooth muscle of all airways from the trachea तो यह एक bronchodilator का का काम करता है smooth muscle को relax करने का main काम रहता है फिर इसके यहां पूरे side effects बता दिये हैं ऐसे ही आपको हर एक drug के side effects बताने है side effects drugs के रहते हैं और फिर last में आप nursing responsibility लिखोगे क कोई भी drug आप patient को दे रहे हो तो उसमें क्या nursing responsibility आपकी बनती है में लिए हमारी जो nursing responsibility होती है वो यह होती है कि drug को देने से पहले हमको check करना है doctor का order कि किस patient को कौन सी drug देनी है ऐसा नहीं है कि आपने 2 number वाले patient को 3 number वाले patient के drug देनी है मिस क्या कहता है उसे mal practice नहीं करनी है ए एक दम accurate dose होनी चाहिए कोई कम या जाधा overdose नहीं देनी है patient को order को पूरा check करना है right patient right route right documentation यह सब का ध्यान रखना होता है अब हम next drug देखते हैं इसी तरह से nursing responsibility जाज़तार ऐसी ही लिखी जाते है जो मैंने आपको ऐसे परबली बताया ना और लिखा भी हुआ है फिर next drug है वो लिखते हैं नहीं पर फिर इसकी frequency वैसे कितनी बार यह दी जाती है तो odbd दो बार या एक बार may be repeated if necessary every five to ten minutes यह और भी repeat की जा सकती है और यह जो drug होती है यह life saving drug है atropin ADR को हम जब patient crash कर जाता है तो उस time पे देते हैं तक उसके जो parameter से उनको हम increase कर सकें यह देखें इसका action ADR is a drug lead to increased blood pressure, heart rate, increased air entry, air increased blood glucose, stimulate cardiac activity और allergic reaction यह एनफाइलेक्टिक रेक्शन जब हो जाता है तब भी इस drug को देते हैं यह एक life saving drug भी है और एनफाइलेक्टिक रेक्शन जब पूरे body में hives हो जाते हैं और hypersensitivity उसमें इसको देते हैं तो यह मैंने आपको बता दिया इसके बारे म side effects बता देने हैं इस drug के सारे हैं फिर nursing responsibility उसी तरह से कि कुछ भी drug दे रहे हैं तो पहले patient को आपको चेक करना है उसके vitals वगरा भी देख लेने हैं और फिर उसको drug देना है documentation का पूरा धिहान रखना है record and reporting का धिहान रखना है नेक्स्ट हमाई ड्रक है आमाइनो फिलन यह थियो फाइलिन के नाम से भी आती है यह वाली जो है तो इसकी भी डोस बताईए 250 से 500 यह और ली जाती है और साथ में यह जो है ना यह आईवी भी होती है यह वाली रख उसके बाद है टीडेस की उडेस तीन में तीन चार बार अमाइनो फिलन भी एक वो है ब्रोंको डाइलेटर का काम करती है यह बी और इसका जैसे की वीजिंग है किसी को डिफिकल्टी ब्रीधिंग है शॉर्टेस प्रैथ है उन सब में यह अमाइनो फिलन दी जाती है द्रग थीओ फाइलिन के नाम से भी यह अवेलिबल होती है त यह बारे एक ड्रक के साइट रहते हैं लोपैथी आपको बताई है तो साइट इफेक्स बता देने हैं और नर्सिंग रिस्पॉंसिबिटी यह चीज़े मैं आपको इसलिए नहीं समझारी हूं कि नर्सिंग रिस्पॉंसिबिटी मैक्सिमम टाइम एक जैसे लिकी जाती है लगबग और साइड इफेक्ट में कुछ जी आई के साइड इफेक्ट होते हैं हाइड के ओपर भी साइड इफेक्ट कार्डियू साइड इफेक्ट हो सकते हैं तो इस तरह के थोड़े बहुत साइड इफेक्ट हैं जोकी हमको लिखने होते हैं रक्स के नेक्स जो ड्रग है वो है डाइजीपाम यह तो बेंजोडाइजीपन है एंटी इंग्जाइट्री ड्रग्स जो होती है उसके लिए देते हैं और सिडियेटिव का इसका में काम रहता है नीद आती है इससे और सिडेटि फिपनोटिक काम रहता है डाइजीपाम जो बेंजोडाइजीपन की आती है और इनका जो काम होता है जो गाबा होता है उसके एक्टिविटि को इंक्रीज करते हैं तो आप यहां पी इसका एक्षिन पढ़ सकते हो कि डायज़ी पाम इंग्रीज्ट एक्टिविटी ऑफ गाबा तो गाबा क्या होता है गामा अमाइनु ब्यूटिरिक एसिड यह होता है इसका फुल फॉर्म और नर्बस सिस्टम पर यह यह निकि सिगनल भीजने का वर्क है तो वही इसका साइड इफेक्ट पी ड्राउजी पेशेंट होगा उसको ठका ठका लगेगा और स्पेशलिस में ध्यान रखना होता है कि ड्राइविंग बिल्कुल नहीं करने है पेशेंट को जो यह दबाई लेता है उसके बाद ऐसी को एक्टिविटी नहीं करने जो ड् है उसके बाद नर्सिंग रिस्पॉंसिब्लेटी में भी आपको पेशेंट का थोड़ासा वाइटल वगेरा नोट करने हैं और पेशेंट की कंडिशन को देखकर यह मैडिसन देनी है डॉकुमेंटेशन आपका प्रॉपर होना चाहिए राइट पेशेंट राइट रूट राइट डोस राइट ऑक्मेंटेशन यह सब में हर एक ड्रग में आप यह नर्सिंग रिस्पॉंसिब्लिटी आइड कर सकते हो उसके बाद हमारी प्रिड्नी सोलान ड्रग है यह इम्यून असप्रेसेंट होती है कॉर्टिको स्टिरोइड इसका एक्शन होता है यह निका है तो यह कौर्टिको स्टिरोइड है और चैसे और इम्यून जो डिस ओर्डर होते हैं उनमें इसको देते हैं क्योंकि इम्यून सिस्टम को कोई जो सब्रेस करती है न दवायाँ उनको वो दवायां होती है मूने से सब्रेसेंट तो गई प्रिट्निसलों इसके डोज, रूट, फ्रिक्वेंसी इसको ओडी भी देया जाता है और इसको दिन में चार बार, तीन बार ऐसे दे सकते हैं इसको मेरी साइट इफटी होता है कि भई वेट गेनिसे हो जाते हैं इसमें फ़ता नहीं लिखाएकि नहीं बट यहां पर आप एड कर सकते हूं वेट जिंक का ही करता है, विट के होता है, स्वैलिंग भी आती है से तो यह इसके पूरा एक्स्लानेशन है यहां पर नेक्स जो ड्रक है वो है रेंटेडिन जो की एच्टू ब्लॉकर होती है यह इंप्टी स्टमक इसको दिया जाता है आप काफी बार देखा होगा इस रग को तो रेंटेक के नाम से भी आती है इसका ट्रेड नेम और यह एं स्टमक वैसे तो हमारे स्टमक में एसेड होता ही है एक्सील के नाम से हाइड्रोप्लोरिक एसेड लेकिन जब उसका अमांट नौर्मल से जाधा हो जाता है तो फिर एसे प्रॉब्लम होने लग जाती है फिर यह दवाईयां देनी पड़ती है जैसे कि रैंटेडिन हो गई स ने घंप लग उनको देया जाता है या फिर अधर जो हैं अंटासेडसेड से रप सोते हैं उनको भी देते हैं और तो जादा तर इसके साइड इफेक्ट तो लेकिये हुए बड़ मैक्सिमम टाइमस के साइड इफेक्स जादा देखने को नहीं मिलते हैं होते तो हैं ड्रॉ जो लेते हैं जादा तर उनमें साइड इफेक्ट्स नहीं होता है कुछ भी ठीक होती है यह इतना कोई इनका एड़र्स रियक्शन नहीं होता है इसका मैं बता देती है जो आरिदमिया की प्रॉढल्म होती है उसको यह ठीक करती है यह आ?, यानि हार्ट के रिदमगूल लाने का यह काम करती है इसका एक्शन होए एंटियर्दमिक एजेंट है रिए और इसका डोस बताया गया है रूट फिर इसका फ्रिक्वेंसी इन एक बार या फिर इसको दो लगते सकते हैं अगर जरूरी है तो और यहां पर इसका एक ओपन एक्षिन लिखा हो थोड़ा जादा एक्षिन लिखे है हो वह लेकिन आप एक चूटा सा एक्शन भी सा सकती है blur vision हो सकता है उसी तरह से आपको nursing responsibility लिखनी है कि भाई जब भी आप इसको दवाई को दो तो आपको monitor करना है blood pressure patient का तो क्योंकि cardiac activities में monitor करना ज़रूरी है क्योंकि एंटि अरिद्मिक जग है और इस तरह से complete आपको nursing responsibility लिखनी है record reporting का पूरा ध्यान रखना है चलिए नेक्स्ट देखते हैं अप नेक्स्ट है अट्रोपिन तो यह भी life-saving drug होती है अट्रोपिन स्क्रेशन को भी रिद्यूस करती है इस बहुत साथा किसी को patient को subscription बन रही है suction करना पढ़ रहा है बार-बार उसको बार-बार तो उसमें भी इसको दे देते हैं इसकी डूर्स बताई गई है और बाकी life-saving drug तो यह है ही जैसे patient जब crash कर जाता है तो एट्रोपिन हम देते हार्ट rate increase करने के लिए patient के मतलब पैरामेट्रस होने इंक्रीज करने के लिए ADR भी इसके साथ देते हैं ADR भी जैसे बीपी कम हो रहा है तो वह increase करेगा वह वैसे ही एट्रोपिन भी साथ में देते हैं life-saving drugs इनको बताया जाता है और इनके side effects आपको लिखने है nursing responsibility उसी तरह से बतानी है पूरी यह देखो side effects का dry mouth यह करता है क्योंकि creations जिनको बहुत आता है ना patients को उनमें जब देंगे तो फिर obviously यह dry mouth करेगा इसके लाब blur vision है hypersensitivity यह hypersensitivity reaction जो होता है यह तो आप हर एक drug में लिख सकते हो हर एक drug में drug book जब बनाते हैं तो hypersensitivity reaction तो हर एक drug में चला जाता है फिर हमारा डोपामीन है next drug तो डोपामीन होता है यह आइनोट्रॉपिक drug है और यह भी blood pressure को increase करने का काम करता है जैसे बीपी लोग हो रहा है hypotension हो रहा है तो बीपी को increase यह करते हैं drugs उसके side effects क्या होते हैं goose bumps इसमें हो सकते हैं chest pain irregular heart beat कर सकता है shortness breath numbness chills headache anxiety यह सब इसके side effects है और nursing responsibility nursing responsibility में vitals देखने ज़्यादा जुरूरी है और इसे देने से पहले बीपी पेशेंट का देखना है कि पेशेंट का बीपी अगर normal है तब तो क्यों ही देना है इसको हाँ अगर decrease हो रहा है तो फिर इसको देना होता है dopamine को इदर जो actions लिखे है न यह थोड़े जाद explain करके लिखे गए है मैं आपको छोटा छोटा action एक लाइन में बता रही हूं कि हाँ इस ड्रग का यह वर्क है यहां पर थोड़ा explain करके लिखे हैं अगर आप चैसे assignment बना रहे हो अपनी तो आपके लिए फिर इस तरह से action लिखना सही है और यहां पर ब्रैकेट में उसका एक exact action जो है ड्रग का वह आप लिख सकते हो जैसे कि कोई भी ड्रग है आपकी सिंपल सी हम ड्रग ले लेता है पैरासिटामोल तो उसका action है एंटिपाइरिटिक तो इस तरह साब छोटा-छोटा action लिख सकते हो अब है नेक्स ड्रग चुकी है विकरोनियम यह आईस यूज में ज्यादा देखने को मिलेंगी आपको और यह जो ड्रग होती है ना यह मसल रिलेक्सेंट का काम करती है पेशेंट को जब इंटिवेट करते हैं उस टाइम पे से दिया जाता है पेशेंट को बिल्कुल मतलब जन्रल अनिस्थीजिया का यह वर्प करेगी यह पूरा एक्सेक्ट एक्षन है यहां तो काफी अच्छी तरह से लिखा हुआ है बट मैं पुता रही हूं कि मसल रिलेक्स कर देगी पेशेंट की बिल्कुल पेशेंट जो भी इंटुबेशन के दौरान जो भी प्रोसस होग पेशेंट को कुछ भी पता नहीं चलेगा उसकी मसल से रिलेक्स हो जाएंगी जन्रल रेंस्थीजिया का यह काम करेगी ना ही पेशेंट को कोई तकलीफ होगी जब यह हम दे देंगे इंजेक्शन उसे तो इसकी भी कुछ साइड इफेक्ट से हाइवस हैं डिफिकल्टी ब लगेगी रिडियूस इंदे सेंस उसका पूर्स रिट कम होने लगा उसका जो ऑक्सीजन लेवल है सैचुरेशन वह भी घट जाएगा तो पेशेंट बतलब इससे निकल भी सकता है तो वह ध्यान में रखना है कि अगर यह दिया है तो उसके साथ में पेशेंट को प्रॉप इंजेक्शन फिर है नेक्स्ट हैपेरिं हैपेरिन आप सबको बता है कि एक एंटि कोगुलेंट है यह जो चो क्लॉाट हो जाते है हमारे Blur Wenslud में उनको यह तोडने का काम करता है या फिर बनने ही नहीं देता कि बनने ही नहीं its वी गसाइस आर ठेहीब होती है यह सब उनको यह नहीं बनने देता है फिर इसका action है anticoagulant prevent blood clot यहाँ पर लिखा है फिर यह treatment मतलब blood clot को बिनाने से मेंडी रोक रहा है और जैसे कि अगर किसी patient की surgery है तब इसको नहीं देना होता है होल्ड कर देते हैं इस तरह की जो ड्रक्स होती है क्योंकि bleeding का भी वर्क करते हैं अगर यह दे रहे हैं और surgery patient को रहा है तो फिर bleeding की problem उसमें हो सकती है side effects बताना है तो side effects पहला side effects में hemorrhage यानि कि bleeding हो सकता है अनीमिया हो सकता है नोजय मोमेटिक है अडिक अडीमा ट्रॉंबो साइटोपीनिया यह एंड लिखा गया है एंड नर्सिंग रिस्पॉंसिबिटी का आपको ध्यान में रखना है नर्सिंग रिस्पॉंसिबिटी प्रॉपर लिए नेक्स्ट है मैं मैं में मसल रिलेक्स संगे हुता है तो मसल रिलेक्स करते यह मैं मैंनेशियम ठॉलøप function increase sweating visual changes muscle tightness यह सभी से होता है nursing responsibility में आपको इसके वाइट वगेरा पेशिंट के ध्यान में रखने हैं नूट करते ही रहाना है पॉपली और आपका जो record reporting में और देखना है भी पीज का monitor करना है पेशेंट का इसके साथ में कि रोबैक्सिन नेक्स ट्रक है रोबैक्सिन भी एक मसल रिलयक्सेंट होती है और skelet इसको बोलते हैं अ यह क्या तो वह रप्स है नर्व इंपमक्राब्स उनकर करनी का काम करती है उससे फिर सन जो मसल रेल्यर्य रिलेक्सेशन का काम होता है पेन सेंसेट पीशन होती है उन्हीं होती है वो इसका काम है परक्ता अब यह लास्ट ड्रॉक है यह ऐसाइक्लोबेंजापाइन यह भी इसके लेटन मसला को आरो है आरी आप लास्ट में और यह बहें प्रेशन्ट का वर्क करती है लास्ट है हमारी तो इस तरह से हम लोग ना drug book त्यार करती हैं जो मैंने आपको समझा दिया है देखो इसमें तो कुछ main drugs हैं जो कि MSN के subject के लिए आपकी बिल्कुल सही है लेकिन आप चाहे तो इसमें और भी अपनी तरफ से drugs add कर सकते हो उसी तरह आपको उनका dose, root, frequency, action, side effect, nursing, responsibility आपको लिखनी है इसमें आप और भी दूसरी drugs भी add कर सकते हो बहुत drugs होती है जो कि यूज की जाती है hospitals में वह आप लिख सकते हो बिब्लोग्राफिक कुछ इस तरह से लिखी हुई है तो यह book है जहां से बनाया गया है औ और MSN की मैंने पहले ही दो drug book upload करी थी बट वो पहले जो मैंने upload करी थी न वो अच्छे से column wise बनाई नहीं थी simple बनाई थी तो यह वाली बिल्कुल सही बनी हुई है इसकी help से आप बना सकते हो इस तरह से बनाते है exactly drug book को और जो भी बच्चे telegram group से नहीं जूड़े हैं वो ज बनाने का मोटिवेशन मिलता रहता है और थेंक यू सो मुच फॉर वाचिंग